तो ऐसे में सिद्धार्थ, मैं आपकी बात पर सबसे पहले रिएक्शन Sidharth Yadav का ही लेना चाहूंगी। अग्निवीर योजना को लेकर सवाल उठ खड़े हुए हैं, चाहे पहले वो चुनावी दबाव कहिए, नतीजों को लेकर वो दबाव कहिए, लेकिन अब तो घटक दलों का दबाव इतना ज्यादा हो जाएगा आने वाले वक्त में, तो ऐसे में अब क्या फैसला लेना चाहेगी? अब फैसलों पर रिव्यू अब बिठाना ही पड़ेगा, क्योंकि जो फैसले लिए गए तब एक तरफा एक बहुमत की सरकार की तरफ से लिए गए, सहयोगी दलों की भूमिका उतनी अहम उस वक्त होती नहीं थी, लेकिन आज तस्वीर अलग है।
देखिए पूजा जी, हम अग्निवीर पे पहले भी चर्चा कर चुके हैं और जो बात पहले समझने की है वो ये है कि कोई भी सरकार अगर कोई पॉलिसी लेकर के आती है या स्कीम लेकर के आती है तो वो चाहती है कि वो लोकहितकारी हो। कोई भी नहीं चाहता कि किसी स्कीम से किसी एक वर्ग का वोट एक पॉलिटिकल पार्टी चाहे कि कम हो जाए, ऐसा कोई नहीं चाहता। पर कई बार राष्ट्रनीति और देश के लिए जो प्राथमिकता होती है उसको वो ऊपर रखा जाता है और उसको प्राथमिकता देकर भी सरकारें काम करती हैं। अग्निवीर की स्कीम की डिमांड देश की सेना की ओर से आई थी और देश की सेना ने कहा था कि ऐसी एक स्कीम हमको लानी है रिक्वायरमेंट के आधार पर, और वो भारतीय जनता पार्टी की सरकार लेकर के आई। स्कीम रोल आउट हुई, स्कीम का पूरा इंपैक्ट चूंकि चार साल बाद देखने को मिलेगा कि कितने लोगों का रिटेंशन होता
चल हो जा शुरू।
केसरिया से मन जोगी हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे।
हर पल मनाओ केसरी त्योहार। विमल बोलो जुबां केसरी।
है, कितने लोगों को कहां होता है। उसके बावजूद भारतीय जनता पार्टी के और भारत सरकार के जो उपयुक्त व्यक्ति थे उन्होंने समय-समय पर, यहां तक कि हमारे देश के रक्षा मंत्री ने भी समय-समय पर कहा था कि जो भी आवश्यकता इसमें रिव्यू की, चेंज की, इंप्रूवमेंट की रहेगी, भारत सरकार उसको करेगी। इसमें कोई दो राय की बात नहीं है। अगर कोई स्कीम लाई गई देश के युवाओं की बढ़ोतरी के लिए और सबसे सर्वप्रथम देश की सेना की आवश्यकता को केटर करने के लिए, तो उसको समय-समय पर रिव्यू करना ही सरकार का काम है। रही बात अब गठबंधन की सरकार, हमारे साथी ये पहले भी हमारे साथ थे और हम प्रीपोल अलायंस में भी इन्हीं के साथ गए थे। इन सभी विषयों पर हमारे सभी घटक दल एक मत के हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। सरकार जब अपने फुल फॉर्म में आएगी और सरकार जब चलने लगेगी, हर प्रकार के जो प्रोसेस, जो भी हमारे घटक दलों का मत है और जो सरकार का स्वयं का, पार्टी का स्वयं का मत है, उन सभी चीजों को ध्यान में रख के काम किया जाएगा। मैं मानता नहीं कि ये कोई बहुत बड़ा कोई ऐसा इशू
भाई, जो नाराजगी अग्निवीर के तहत युवाओं की पिछले पांच सालों में जो इग्नोर हुई ना, वो अब आप नहीं कर पाएंगे, ये एक बहुत बड़ा फर्क होगा। और अगर वो आवाज फिर से इग्नोर होने की कोशिश करेंगे आप, तो यहां घटक दल उठ खड़े होंगे।
नहीं है। पूजा पूजा जी, मैं फिर से आपको बता दूं, आपको जो लग रहा है कि इग्नोर हुआ, इग्नोर किया गया, इग्नोर करने की कोशिश थी, क्यों कोई इग्नोर करेगा? कोई क्यों इग्नोर करना चाहेगा? कोई सरकार अगर चलाई जा रही है, युवाओं से रिलेटेड कोई संबंध विषय है, तो उसको कोई क्यों इग्नोर करेगा? पर देश की सेना ने अगर कोई, मैं बस 10 सेकंड में अपनी बात पूरी कर दूं, पर पूजा जी अगर किसी, अगर हमारी देश की सेना ने कोई रिक्वायरमेंट रखी और राष्ट्र प्रथम की नीति से कोई सरकार काम करती है तो उनकी जिम्मेवारी है ये।
बोलिए ईशान त्यागी, ईशान त्यागी, हाँ बोलिए।
रही बात, तो ये जो बरगलाने का एक पूरा प्रोसेस पूरे विपक्ष के द्वारा किया गया था, ये तो जब पूरा एक अग्निवीर का 4 साल की स्कीम पूरी होगी और लोगों को देखने को मिलेगा और सब इंप्रूवमेंट्स इसमें शामिल हो जाएंगे, इनका भांडा तो वैसे ही फूट जाएगा।
लेकिन फिलहाल तो हमें यूथ के बिहार में किए गए हिंसक प्रदर्शन याद है, आरा में जब आगजनी हुई वो हमें याद आ रही है, रजिस्ट्रेशन तक नहीं हो पा रहा है इस वक्त, हालात ये हैं जिसका जिक्र अभी कुछ देर पहले ही राजीव रंजन ने किया।